ये चारा पोषण वाटिका है, सेवन लेयर है,
कुछ अलग लग रहा है, तो ये तो अभी तक इंडिया में हमें देखने को ही नहीं मिला गायों के लिए स्पेशली।
फूल पत्तियों सहित गायों को खिला रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैं समझता हूँ कि फाइव एकड़ है पूरा का पूरा राजस्थान ऑर्गेनिक सर्टिफिकेट एजेंसी से ऑर्गेनिक है, डेयरी भी ऑर्गेनिक है, चारा ऑर्गेनिक है।
फिफ्टी जी। जी। तो भी दर्शकों को पहली बार देखने को मिलेगा कि इतनी रेत में इतनी हरियाली। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनीता सिंह।
हो सकती है।
दोस्तों, हमारे देश में, भारत देश में हरे चारे की बहुत बड़ी समस्या होती है। कहीं पे पानी की कमी की वजह से या कई रीजन होते हैं, जैसे हम सीजनल हरा चारा ही खिलाते हैं, बाजरी वगैरह है, रिजका वगैरह है। जब हमारे गाय भैंसों को, पशुओं को हरा चारा खिलाना होता है तब हम सूखा खिलाते हैं, जब सूखा खिलाना होता है तो हरा चारा खिलाते हैं। ये बहुत बड़ी समस्या है, न्यूट्रिशन कंप्लीट नहीं हो पाती पशुओं में, जिसकी वजह से दूध भी नहीं बढ़ता है और साथ ही कई तरीके के रोगों का अटैक पशुओं में हम देखने को मिलते हैं, जैसे कि स्किन डिजीज वगैरह की बहुत ज़्यादा भयंकर समस्या आती है। दूध की भी न्यूट्रिशन वैल्यू नहीं होती है, फैट वगैरह भी प्रॉपर नहीं बन पाता है। 24 प्रकार के हरे चारे वो भी राजस्थान के धोरों में तैयार कर रहे हैं, बिल्कुल कम पानी में। साथ ही 40 प्रकार के फ्रूट प्लांट हैं, कई प्रकार के मेडिसिनल प्लांट हैं। ये बिल्कुल वेल मैनेज कैसे कर रखा है, संपूर्ण और डिटेल से जानकारी लेंगे मिस्टर surendra awana जी से। तो नमस्कार सर।
राम राम सब।
जी, सबसे पहले स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Indian organic journey में। सर, आ, हमारे दर्शकों को ये बताइए, ये जो आपने विजिट करवाया है और भी हम लोग आगे विजिट करेंगे, ये हरा चारा किस तरीके से आप मैनेज कर रखा है, वो भी 24 प्रकार के हरे चारे, ये आइडिया कहाँ से आया आप?
देखिए बहुत सिंपल है, किसानों के लिए भी सिंपल है अगर मेरी वाली पद्धति से वैज्ञानिकों की बात माने और थोड़ा सा हटके काम करें, और नॉलेज की कमी है ख़ास तौर से, क्योंकि जैसे मैं नीम है, अरडू है, सेंजना है, गंवार पाठा, ये कहता हूँ हरा चारा, तो यहाँ के किसान कहते हैं ना ये हरा चारा थोड़ी, हरा तो ये सीजनल समझते हैं, जो बारिश में अपने आप खरपतवार होती है, या सीजनल चारा जो जई, कासनी, बरसीम आदि बोते हैं, ये रंजका, इसको हरा चारा मानते हैं।
जी। जी। बिल्कुल। जी। बिल्कुल। जी। जी। जी।
जबकि I G F R I Jhansi, जो भारत सरकार का इंस्टीट्यूट है, वहाँ से दो बार मैं सम्मानित भी हुआ, वहाँ से मैं वैज्ञानिकों से लेके आया हूँ कि ये ये बहुवर्षीय चारा है, आप लगाइए।
जी।
तो किसानों से मेरा निवेदन है कि आपकी जो भी agriculture लैंड है, चाहे दो एकड़ हो, चार एकड़ हो, दस एकड़ हो, आप अपनी मेड़ के ऊपर ये चौबीस तरह का बहुवर्षीय चारा लगा दो।
जी।
दो साल उसमें केयर कर लो आप, उसके बाद न पानी मांगेंगे न खाद मांगेंगे, सर्दी गर्मी से आपके फसलों को, आपकी सब्जियों को बचाएंगे भी, और जब आपके कमी हो तब हरे चारा इसको काम में ले सकते हैं। इसमें मैं बताना चाहूँगा नीम है, अरडू है, सेंजना है, सैतूत है, पिलकन है, सूबबूल है, थारसोबा खेजड़ी है, बील पत्थर है, जामुन है, कैन ऑस्ट्रेलिया है, सुपर नेपियर है, इस तरह की ये बहुत सी वैरायटी हैं।
जी।
गंवार पाठा है, स्पाइनलेस कैक्टस है, ये सब बहुवर्षीय चारा है। एक बार किसान लगा दो अपनी मेड़ पे या जहाँ भी वेस्ट लैंड हो और एक दो साल तक उनकी केयर कर लो, उसके बाद इन कुछ नहीं चाहिए, पशुओं को बारह महीने चारा मिलेगा। राजस्थान में ही नहीं, हिंदुस्तान में भी हरे चारे की कमी है। गाय, भैंस, भेड़, बकरी ये जुगाली करते हैं और जुगाली बिना सूखे चारे हो ही नहीं सकती, इसलिए बैलेंस डाइट होनी चाहिए। हमारी थाली बैलेंस होती है, वैसे उनके भी हरा और सूखा बैलेंस होना चाहिए। अब बरसात में हम हरा हरा खिलाते हैं और अब तूड़ी आ गई तो अब सूखा ही सूखा खिलाएंगे, हरा नहीं है, तो ये बैलेंस नहीं है। और यही कारण है कि पशुओं में कई डिजीज़ होती हैं, दूध कम होता है, हीट में नहीं आती, रिपीट होती हैं, कई कारण हैं जो इस कारण से। इसलिए मेरा किसान भाइयों से कहना है कि ये चौबीस वैरायटी है, इसका मेड़ पे लगा दो और काट काट के, जैसे मेरे यहाँ पे बारह हज़ार सेंजने हैं इस फार्म पर, पाँच हज़ार नीम है, रोज़ एक नीम छांगूंगा क्योंकि हज़ार किलो में सौ किलो चाहिए, दो हज़ार किलो में दो सौ किलो नीम के पत्ते चाहिए।
जी।
एक नीम में दो सौ से ज़्यादा मिल जाएंगे, तो तीन सौ पैंसठ दिन साल में होते हैं, रोज़ एक नीम छांगूंगा, तीन सौ पैंसठ ही नीम चाहिए मेरे को। और जिनके कम गाय हैं वो तो सौ पेड़ ही लगा दो, दस बीस गाय वाले तो। तो इस तरह से, और बाकी की नीमोली लेके और नीम ऑयल निकालेंगे, ऑर्गेनिक खेती के काम आएगा। तो ये मैंने नीम का उदाहरण दिया। इसी तरह से सेंजने का है, इसी तरह से सहतूत है, पिलकन है, सब का यही है। तो मेरा ये निवेदन है कि green fodder आप मेड़ पे लगा दो और बारह महीने पशुओं को खिलाओ।
सर ये अपना हरा चारा है, फ्रूट्स प्लांट्स हैं, अपन जहाँ विजिट कर रहे हैं, तो ये टोटल कितनी दूरी में है?
ये टोटल जैसे मैंने बताया पचपन एकड़ में फार्म है।
अभी तक इंडिया में हमें देखने को नहीं मिला गायों के लिए स्पेशली।
ये बीट है चारा चुकंदर मैरिनो, और ये दो वैरायटी आती है।
अच्छा।
पिछले तीन साल से ये सीड यहाँ लगा रहा हूँ और ये अभी तीन महीने चलेंगे, अभी शुरुआत करेंगे। इसकी कुट्टी काट के बारीक बारीक और गायों को green fodder में मिलाते हैं, तो ये बहुत ही पौष्टिक भी है और मीठा है इसमें।
जी।
तो गायें इसको जैसे गुड़ खाती हैं वैसे ढूंढ ढूंढ के खाती हैं, तो green fodder में मिला के इसको करते हैं। अभी इसका थोड़ा सा और वेट होगा पंद्रह दिन के बाद, अभी स्टार्ट तो कर दिया बड़े बड़े, और इसके ऊपर भी मुझे प्राइस मिला हुआ है। यहाँ हाईएस्ट छः के जी आठ सौ ग्राम का चारा चकुंदर पिछली बार हो गया था इस जगह पे।
जी, इसके पत्ते भी खिलाते हैं और नीचे ये भी खिला
हाँ, इसके पत्ते भी कुट्टी काट के खिलाते हैं और इसको भी कुट्टी काट के बारीक बारीक और गायों को खिलाते हैं।
जी।
अजवाइन थी, अजवाइन और मेथी, उसको हार्वेस्ट करके वो तो गायों को खिला दी, और अभी ये सुपर नेपियर और कैन ऑस्ट्रेलिया इस जगह लगा दिया।
जी। जी।
ये अभी एक महीने में तैयार हो जाएगा। ये भी लगा दिया, ये आगे वाला भी, ये भी है।
और बीच में रास्ता है और साइडों में भी पेड़ लगा रहे हैं जी, ये जैसे एप्पल का प्लांट है।
हाँ, बीस बीस फीट में फ्रूट के पेड़ है और बाकी ये सब हरा चारा है।
और अच्छा,
ये सू ये सुबबूल है और ये वाला हेजलूसन है।
ये कौन से प्लांट है? जी। अच्छा, ये भी चारे के रूप में काम में लेते हैं।
हाँ, ये चारे के रूप। ये देखिए सौंफ भी लगाई हमने, ये भी हेजलूसन है।
ये हेजलूसन इस तरह से कटिंग करते करते, और ये जैसे ये भी हेजलूसन है और ये ये पूरी पट्टी हेजलूसन की है।
जी।
तो इसको जैसे शहरों में हेज होती है ना, बाउंड्री के पास लगाते हैं तो उसको काट के और वो तो वेस्ट चली जाती है, और हम इसको गायों को और बकरी को खिलाते हैं तो बहुत अच्छा green fodder है ये।
अच्छा, ये पूरी पट्टी इस टाइप से। जी। जी।
ये सी एस डब्ल्यू आर आई से इसका सीड लाया था मैं, और अब हमारे पास भी खूब सीड हो गए, दूसरे किसानों को भी इसका सीड दे रहे हैं।
सर ये चारा कौन सा है? नेपियर की तरह दिखाई दे रहा है।
हाँ, ये नेपियर से अच्छा है कैन ऑस्ट्रेलिया, ये भी आई जी एफ आर आई झांसी से मैं लाया था और इसका ये बड़ा मैं दिखाऊंगा।
जी। जी।
ये गन्ने की वैरायटी है, नेपियर है वो बाजरे की वैरायटी है, ये गन्ने की वैरायटी है और जवार से भी थोड़ा सा ज़्यादा दस परसेंट इसमें मिठास है।
जी। जी। जी।
तो इसको भी एनिमल है ना, इसकी कुट्टी काट के डालते हैं तो मीठा है, तो उस वजह से बड़े चाव से खाते हैं इसको।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
ये भी मैं आई जी एफ आर आई से लाया था और ये देख लीजिए आप, कम से कम तीन चार एकड़ में ये कैन ऑस्ट्रेलिया है।
जी। ये साइड में मेड़ पे ये जैसे ऊपर तो ये बड़े प्लांट हो गए, नीचे ये साइड में कौन से लगा रखे हैं? पूरे में देखते आ रहे हैं।
ये ये गिन्नी ग्रास है,
जी।
ये गिन्नी ग्रास हो गया, ये हेजलूसन है और ये सेंजना और वो सूबबूल है। तो ये पूरी रोड पे दोनों तरफ मतलब इतना लगा दिया चारा कि बारह महीने बहुवर्षीय चारा है वो उसकी दो हज़ार, इस बारिश के बाद अगर दो हज़ार एनिमल भी हमारे होंगे, गौमाता और भेड़ बकरी सारे मिला के, तो भी हमारे हरा चारा है वो कमी नहीं रहेगी।
जी। जी।
अब ये देखिए आप, ये रंजका ये थ्री ईयर वाला है।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी।
अब ये कल वो आगे से काटा था तो देखिए रात रात में एक एक डेढ़ इंच बढ़ गया है। अब आज वहाँ से कटिंग होगी और ये 200 किलो डेली कटता है और ये जैसे काटते काटते वो एंड हो जाएगा, फिर इधर काटेंगे, फिर वापस ये बड़ा हो जाएगा, इधर आएगा।
जी।
तो ये पंद्रह दिन का चक्कर है, 200 के जी डेली कटता है।
ये इतनी जल्दी ग्रोथ कैसे हो रही है हरे चारे की? आपके मैं जैसे शुरू से ही देखती आ रही हूँ, जो भी हरा चारा है, एक तो सबसे अच्छी बात है कि ग्रीननेस बहुत अच्छी है, जैसे पीलापन वगैरह नहीं है। तो क्या डालते हैं ऐसा इनमें?
ये देखिए, ये बिल्कुल बालू रेत है और बालू रेत है, इसके अंदर कोई ज़्यादा दम नहीं है, ये टीले थे पूरे, लेकिन आप कह रहे हैं इतना हरियाली है और अच्छी ग्रोथ कर रहा है।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल जी। हाँ, हरियाली है।
इसका कारण है ये देसी गौ माता, इसका गोबर और गोमूत्र है वो हम यहाँ यूज़ कर रहे हैं और उसी का कमाल है कि इसे बालू रेत के अंदर भी इतनी ग्रीनरी है।
जी।
आप आगे भी देखोगे सेवन लेयर है, उसमें भी बहुत ग्रीनरी है। तो और आप मई जून में भी आएंगे ना तो इससे भी ज़्यादा लस ग्रीन मिलेगा, जबकि पानी नहीं है, मिट्टी यहाँ agriculture की भाषा में बंजर भूमि है।
जी। जी।
उसके बाद भी ये देसी गाय का आ, कमाल है, उसके गोबर गोमूत्र से ये पूरा green fodder हो रहा है।
मतलब बाहर से आप कुछ नहीं डाल रहे, गोबर और गौमूत्र।
बस तो ये एक हम फर्टिलाइज़र बना रहे हैं, उसमें थोड़ी सी जिप्सम, रॉक फॉस्फेट, बकरी की मींगनी ये डाल रहे हैं।
जी। जी।
उससे क्या है, उसमें तेरह से सोलह तत्व जो यूरिया, डीएपी, पोटास में होते हैं वो सारे तत्व हैं, और उसी के कारण से ये green fodder है वो इतना हेल्दी भी है, रिच भी है और बारह महीने चलता रहता है, कोई कमी नहीं होती इसकी।
जी। जी।
फिफ्टी फाइव एकड़ है पूरा का पूरा राजस्थान ऑर्गेनिक सर्टिफिकेट एजेंसी से ऑर्गेनिक है, डेयरी भी ऑर्गेनिक है, चारा ऑर्गेनिक है, यहाँ फ्रूट्स वगैरह हैं वो सब ऑर्गेनिक है।
जी। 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 बीच बीच में फ्रूट्स प्लांट्स हैं और चारा है। दोस्तों जगह को कैसे यूज कर सकते हैं वो यहाँ पे हमें आकर के देखने को मिला। देखिए साइड में इधर भी चारा है और बीच बीच में फ्रूट प्लांट है। ये कौन सा चारा लगा दिया आपने?
पीछे ये भी कासनी है।
अच्छा जी, सब तरीके के चारे देखने।
हाँ, ये ये पांच पांच कटिंग वाली है, लास्ट कटिंग है ये, अब एंड हो रहा है।
जी।
ये उस समय बारिश के बाद लगाई थी जई कासनी के साथ, ये अभी भी चल रही है। अब इसके इसके फ्रूट ज़्यादा हैं, पत्ते कम हैं।
साइज बहुत अच्छी बन रही है। बिल्कुल बिल्कुल।
तो और ये अभी डेढ़ साल का पौधा है, इसके इतने फ्रूट हैं। तो ये सब इसका देसी गौ माता का ही कमाल है। तो यहाँ चालीस वैरायटी के फ्रूट्स के पेड़ हैं और एप्पल भी हैं, आड़ू हैं, आलू बुखारा जो राजस्थान में नहीं हो सकते वो फ्रूट इस फार्म पे हो रहे हैं।
जी। सबसे अच्छी बात यहाँ पे ये देखने को मिली कि देखिए बिल्कुल जो रेत होती है, कोई न्यूट्रिशन वेल न्यूट्रिशन की तो बात छोड़िए, इसमें कुछ होता ही नहीं है। ये देखिए किस टाइप की जो रेत है, बजरी टाइप की रेत है, कुछ न्यूट्रिशन नहीं होता। और ऐसे में डेजर्ट में हम पहली बार देख रहे हैं हरियाली। आसपास के खेत हैं उनमें भी हमने देखा कि बिल्कुल बंजर पड़े हैं, पानी नहीं है, लेकिन वर्षा जल को कैसे एकत्रित करके, वर्षा जल को इकट्ठा करके और फिर इस तरीके से हरा चारा डेजर्ट में किया जा रहा है। ये बिल्कुल ही अनोखा तरीका आपको दिखा रहे हैं यहाँ पे। ये क्या है जी? ये सात लेयर चारा कौन सा है?
हाँ, ये चारा पोषण वाटिका है, सेवन लेयर है।
जी।
सेवन लेयर मैंने आई जी एफ आर आई और C S W R I में तीन लेयर देखा था और अब इसको हमने एक बीघा के अंदर सेवन लेयर बना दिया।
जी।
जैसे ये गिन्नी ग्रास है नीचे तो एक हो गया, फिर नंबर दो हो गया ये हेजलूसन, और नंबर तीन ये केन ऑस्ट्रेलिया, ये वाला ये बड़ा हो जाएगा, अभी थोड़े दिन पहले काटा हुआ है।
जी। जी। जी।
तीन हो गया, चार फिर हो गया सू बबूल,
जी जी जी। जी।
सू बबूल हो गया, पाँच फिर ये मोरिंगा सेंजना, ये जिसके वाइट फूल आ रहे हैं ना, ये सेंजना है, और ये सहतूत है, और फिर ये अरडू है।
अच्छा अच्छा जी। जी। जी।
यानी यहाँ से ये इस तरह से इसको ढाई तीन फीट पे रखेंगे, फिर ये इतना होगा, ये इतना, ये वहाँ तक, ये इस तरह से सेवन लेयर है। और उससे काट के मशीन से, और जैसे हम सात अनाज का, सात अनाज की रोटी खाते हैं, वो हमारे लिए कितनी गुणकारी है, इसलिए हमारी गायें टोटल तो चौबीस तरह का बहुवर्षीय चारा है, लेकिन ये सात अनाज उसके सात लेयर चारा है, उस एक तरह से सात अनाज, इसमें सब में पौष्टिक वैल्यू अलग है।
बिल्कुल। जी।
गिनी ग्रास की अलग है, हेजलूसन अलग है, सुबबूल, मोरिंगा तो आप देखिए कितना कैल्शियम होता है।
जी। जी बिल्कुल बिल्कुल।
आगे बताऊंगा मैं कि बारह हज़ार एक बीघा में सेंजने लगा रखे हैं और टोटल फली फूल पत्तियों सहित गायों को खिला रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैं समझता हूँ कि इंडिया में कोई फार्मर ऐसा नहीं है देसी गायों को जो सेंजना इतनी मात्रा में खिला रहा हो। और
नहीं, इतना चारा ही देखने को नहीं मिलता है जी, चारा ही नहीं मिलता है।
और ये जो सहतूत है ये भी पांच वैरायटी है।
जी।
ये देखिए आप, वो चौड़े पत्ते वाला है, फिर ये छोटे हैं, फिर ये अलग है।
जी बिल्कुल।
और फ्रूट और फ्रूट सहित गायों को कुट्टी काट के खिला रहे हैं। अब वो देखो, वो बिल्कुल डिफरेंट है लीव्स, इसकी अलग है, इसकी अलग है, वो कटी फटी है। और ये एक बीघा में पीछे तक पूरा ऐसा कैसे है। और ये सौ किलो डेली कटता है और कटते कटते ये साल में चार बार कटता है और ये इसी तरह का चक्कर इसका चलता रहता है।
साल में चार बार कटाई कर लेते हैं।
चार में काट ये ड्रिप ड्रिप है, पूरा पानी की बचत हो रही है, पानी हमारे यहाँ है नहीं। ये ड्रिप ड्रिप और यही कचरा, ये देखिए सड़गल के खाद बन रहा है इस मिट्टी में और इसमें यही फ़र्क है। ये पूरा ड्रिप ड्रिप है और ड्रिप ड्रिप से ये सात लेयर चारा हो रहा है। और अंदर कहीं ज़रूरत है तो मिनी स्प्रिंकलर है। यानी इस पूरे फार्म पर पानी नहीं है, agriculture की भाषा में बंजर भूमि है और पानी नहीं है।
जी बिल्कुल।
पाँच पौंड से अभी दिखाऊंगा मैं आपको, साढ़े तीन करोड़ लीटर वर्षा जल बचा है। और सरकार की सब्सिडी जो प्रधानमंत्री जल सिंचाई योजना है उसके तहत ये ड्रिप ड्रिप और पानी बचाना और ये सब इसका लाभ लिया जा रहा है। तो दूसरे किसान जो कहते हैं कहीं करा साहब वहाँ का पानी बीत को, उनको मैं कहता हूँ आ जाओ भाई, मैं सिखा दूंगा। बरसात हमारे यहाँ ठीक होती है, आप सरकार की सब्सिडी से पौंड के पैसे ले लो, अपने ट्रैक्टर से खोद लो, उतने ही पैसे में आपके पौंड बन जाएगा। और आप अब आराम से अगर छोटे वाला बीस बाई बीस मीटर का है तो आप पंद्रह बीस बीघा में आराम से सब्जी और अनाज कर सकते हो। एक बीघा के अंदर चार हज़ार सेंजन है। आप देखिए चार चार पाँच पाँच फीट पे सेंजन लगे हुए हैं और ये इस साइड से हम इसको काटते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा।
और ये अभी फूल आ रहे हैं, फली आएंगी, फूल फली सहित गायों को जैसा मैंने बताया वो खिला रहे हैं।
जी।
और सघन एक तरह से ये वृक्षारोपण है जो चारे के लिए पूरा काम में आता है। आप देखिए डेली कम से कम भी हज़ार किलो हम हरा चारा काटते हैं तो उसके अंदर सौ किलो ये सेंजना डालते हैं, सौ किलो नीम भी डाल रहे हैं। और आयुर्वेद ये कहता है कि इस पृथ्वी के ऊपर अगर किसी पेड़ में सबसे ज़्यादा गुण है तो वो है मोरिंगा ड्रमस्टिक, जिसको हम सेंजन बोलते हैं, सबसे ज़्यादा गुण है।
अच्छा। जी।
और ख़ास तौर से इसमें कैल्शियम बहुत ज़्यादा होता है। ये सेंजना अपने मेड़ पे लगा दो और ये गायों को खिलाओ तो अलग से कुछ देने की ज़रूरत नहीं है। और ये औषधीय चारा है, तो कुट्टी काट के अगर सौ किलो में अगर पाँच किलो दस किलो भी अगर कोई किसान मिलाता है तो बहुत अच्छा है। ये सौ देसी आंवले हैं।
जी।
देसी आंवलों में आ, हमारे वैद्य जी कहते हैं कि औषधीय गुण ज़्यादा होते हैं, तो ये जैसे त्रिफला है और अन्य मेडिसिन में काम में लेते हैं, तो हम ये इनको देसी आंवलों को ही काम में लेते हैं।
जी।
और इनका भी जो वेस्टेज पत्ती है या जब जूस निकालते हैं तो इनका जो वेस्ट है वो भी हम गायों को ही खिलाते हैं।
जी।
तो
सर आपने तो बेर भी काफी दूरी में लगा रखे हैं, कितने प्लांट्स हैं लगभग?
ये देखिए ये दो बीघा के अंदर और करीब डेढ़ सौ प्लांट हैं। इसमें गोला और उमरान दोनों हैं।
जी जी।
जैसे ये वाला है, ये उमरान है।
जी।
उमरान थोड़ा सा लंबा होता है और गोला गोल होता है।
अच्छा जी।
गोला वाले आगे हैं, वो थोड़ा सा ज़्यादा मिठास है।
जी।
लेकिन इनकी खास बात है कि ये दोनों वैरायटी लगाता है किसान तो ये तीन महीने चलेंगे।
जी।
जैसे पंद्रह जनवरी से और अट्ठाईस फरवरी तक गोला चलेगा। इस बार थोड़ा क्लाइमेट की वजह से अभी तक गोला थोड़ा थोड़ा चल रहा है।
जी। जी।
और उसके बाद पंद्रह फरवरी से लेके इकतीस मार्च तक ये उमरान चलेगा। तो ऐसे तीन महीने किसानों के फ्रूट से इनकम हो जाएगी, बेर से ख़ास तौर से। और अब हम क्या करेंगे, आप देखिए, इसको ढाई फीट से सबको काट देंगे टहनियों को। काटने के बाद ये हमारे बकरी भी हैं, भेड़ भी है, हरी पत्तियाँ उनको खिला देंगे, सूख गई तो इकट्ठी करके गायों को खिला देंगे।
जी।
और ये देखिए मल्च लगी हुई है, इसके बाद ये खाली हो जाएगा काटने के बाद।
जी।
तो इसके अंदर मई, जून, जुलाई, अगस्त में हम सब्जी भी ले सकते हैं इसके अंदर। फिर अगस्त सितंबर से वापस इसमें फुटान चालू होगी और नवंबर से वापस फल आएगा और ये ये साल में यही चक्कर चलता रहता है।
जी।
तो ये फ्रूट्स भी मिल रहे हैं हमें और इससे हरा चारा भी मिल रहा है बकरी को और गायों को भी, और खाली जगह के अंदर हम सब्जियां भी ले रहे हैं।
सब्जियां भी।
सात साल पहले यहाँ फुल ऑर्गेनिक खेती शुरू कर दी थी, उससे पहले भी कोई केमिकल नहीं डलता था, लेकिन सात साल से ऑर्गेनिक हो रही है।
जी। जी।
और आप देखिए यहाँ पे भंवरे, मधुमक्खी, तितली और पंद्रह तरह के ये केंचुए पूरी ज़मीन में मिलेंगे।
जी। जी जी।
और जो अभी कह रहे हैं ना प्रधानमंत्री हमारे बोलते हैं प्राकृतिक खेती, ये प्राकृतिक खेती है।
जी।
जैसे ये केंचुए हो गए, अब ये खरपतवार, ये देखिए आप, ये सड़गल के ये खाद बन जाएगा, इसके नीचे आपको केंचुए मिलेंगे।
जी। बिल्कुल जी।
तो ये प्राकृतिक खेती है। तो ये ड्रिप ड्रिप से पानी लगता है इनको और किसी तरह का केमिकल नहीं है।
जी।
और खाद भी अब अब ना के बराबर डाल रहे हैं, ये अपने आप ही सड़गल के पत्ते ही खाद बन जाएंगे। तो मैं किसान भाइयों से भी यही कहता हूँ कि भाई धीरे धीरे इसको केमिकल जहर है उसको बंद करिए।
जी।
जो भी आपके पशुधन है उसका गोबर गोमूत्र यूज़ करिए।
अपने कितने टाइप के हैं? एलोवेरा है।
ये मेड़ पे पेड़ ये चौबीस तरह के हैं, इससे बारह महीने चारा मिलता है, फल फ्रूट मिलते हैं और औषधियाँ भी मिलती हैं।
अच्छा जी।
जैसे एक नंबर पे सेंजना ही है, तो ये मेड़ पे पेड़, इसके लिए गवर्नमेंट है वो तार फेंसिंग की जगह तार फेंसिंग के साथ साथ मेड़ पे पेड़ लगाने के लिए सब्सिडी भी दे रही
सर ये आपने खेजड़ी लगा रखी है, कौन सी है ये?
है। ये थारसोबा थारसोबा खेजड़ी है और इस फार्म पे ये 500 खेजड़ी है।
जी। जी। 500 खेजड़ी है। जी।
हाँ, इसकी खास बात ये है कि तीसरे साल तो ये हाइट ये होगी पाँच छः फीट, इसकी सांगरी आ जाएंगी।
जी। जी। जी।
और नंबर दो इसकी दस फीट से ज़्यादा हाइट नहीं होगी।
अच्छा।
और नंबर तीन देखिए सॉफ्ट है बिल्कुल, कांटे नहीं है इसमें, जबकि उस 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 पेड़ के अंदर उसमें कांटे होते हैं।
काटते नहीं है। जी।
तो इसका ये फ़ायदा है कि सांगरी डबल आएंगी, राजस्थान का कल्पवृक्ष है। और ये जो पत्तियां हैं इनको हम छांग के सांगरी के बाद और गाय के अंदर कुट्टी काट के खिला सकते हैं।
जी। सर ये कौन सा प्लांट लगा रखा, बिल्कुल एकदम हरा, ये आलू बुखारा।
देखिए जैसे उधर एप्पल भी है, मैं दिखाऊंगा आपको, हरमन 99 है और 42 टेम्परेचर तक हो सकती है।
जी।
इसी तरह से आलू बुखारा, वो तो फ्रूट पाँच साल के हो गए, एप्पल तो फ्रूट आ रहे हैं उसमें, लेकिन आलू बुखारा ये दो साल का है और अगले साल इसके भी फ्लावर आके इन दिनों में फ्रूट आएंगे।
जी जी। जी।
तो ये ये भी लगा रखा है, ये अगली आड़ू भी है। और इसके अंदर इसको बचाने के लिए अभी सर्दी हमारे यहाँ ज़्यादा थी, हालांकि ये तो सर्दी में नुकसान नहीं होता, लेकिन जो इधर देखेंगे आप आम है, लीची है, इधर दूसरे पे आंवला है, नेपियर, ये देखिए वहाँ मेड़ लगा दी पूरी, उधर मेड़ लगा दी तो उधर से ठंडी गर्म हवा नहीं आई, इस बार ठंडी नहीं आई।
जी। बिल्कुल बिल्कुल। जी।
इधर एक लाइन ये आम के बीच में लगा दी और ये यहाँ पे लगा दी। तो ये क्या है, ये देखिए जैसे ये मिर्ची है, आगे वो धनिया है, पालक है, तो टमाटर है, दूसरी सब्जी है।
जी।
तो अभी जब लू चलेंगी ना तो लू से ये बड़ा हो जाएगा यहाँ तक का, तो अभी लू से बचेंगे और सर्दी के दिनों में सर्दियों को बचाते हैं।
जी।
तो ये जो इंटरक्रॉपिंग जिसको कहते हैं कि फ्रूट के पेड़ भी हैं, सब्जी भी है और ये चारा भी है। ये चारा बड़ा रहेगा तो सर्दी और गर्मी से हमारी इनको सब्जियों को भी बचत होगी और फ्रूट के पेड़ों की भी बचत होगी। तो इस तरह से किसान चाहे तो एक दो बीघा के अंदर भी सब्जी, ये चारा और जो हमारे यहाँ राजस्थान में नहीं होते वो फ्रूट्स के पेड़ लगाकर काम कर सकता है, तो अपनी इनकम बढ़ा सकता है।
फ्रूट है।
गाजर है, ये अभी बैंगन लगाए, ये बीच में फ्रूट भी आ गए, बील पत्थर है।
सर यहाँ के कॉन्सेप्ट के बारे में बताइए मुझे।
देखिए ये अभी बनाया फ्रूट कैफेटेरिया, तो है दस फ्रूट तो ये हो गए, और इस इमली से लेके ये चकई आंवला, ये दूसरा, ये आम हो गया, सहतूत हो गया, ये तीस वैरायटी है।
जी। जी। जी।
तो चालीस वैरायटी के फ्रूट है और इनके हमने देखो बीस फीट का तो गैप दिया है, पौधे से पौधे बीस फीट का है, पौधे से पौधे सोलह फीट है और लाइन से लाइन बीस फीट है।
जी। बिल्कुल। जी। ये बेर गोला लगा दिया आपने आगे।
हाँ, वो उमरान है, वो लेसवा लसोड़ा, आगे सहतूत है, फिर मौसमी है।
और उधर वो प्लांट कौन से हैं? लसोड़ा लेसवा। जी। अच्छा, वो आगे डेजर्ट बिल्कुल जो घास में दिख रही है उधर भी प्लांट है, देखिए मौसम भी।
हाँ वो मौसमी और वो है। अब वो सफाई करके आगे इस बारिश के बाद में और ठीक कर देंगे।
जी, एक और बताइए सर, जैसे 55 एकड़ में आप बता रहे हैं 24 प्रकार के हरे चारे हैं और 40 प्रकार के फ्रूट्स प्लांट्स हैं, बीच बीच में जैसे अश्वगंधा वगैरह हमने कई मेडिसिनल प्लांट वगैरह भी देखे हैं, तो इनका मैनेजमेंट आप कैसे कर रहे हैं? वो भी 100% दोस्तों ऑर्गेनिक। और राजस्थान, ये जहां हम बैठे हैं ये टीला है, बिल्कुल रेतीली मिट्टी में यहाँ पे, पर आसपास का देखेंगे दूर दूर तक बिल्कुल खाली जगह पड़ी है, पानी नहीं है यहाँ पे, तो वो आप कैसे मैनेजमेंट कर रहे हैं?
देखिए बहुत सिंपल है, बालू रेत का मतलब है कोरा कागज़।
बिल्कुल।
कोरे कागज़ पे आप कैसा भी चित्र बना सकते हो, उसमें कलर भर सकते हो।
जी।
और जो आपकी दोमट मिट्टी है प्लस चिकनी मिट्टी है या काठेड़ा वाली मिट्टी है, अब उसके अंदर कुछ ही फसलें होंगी, कुछ ही फ्रूट के पेड़ लगेंगे, सारे नहीं लग सकते। लेकिन ये जो बालू रेत है इसको गोबर गोमूत्र डाल के और कुछ तालाब की मिट्टी भी कई जगह किसी फसल, और इसके अंदर इस कुछ भी हो सकता है, बस थोड़ा सा आपको अपने आप को चेंज करना पड़ेगा, कितना खाद डालना है, कितना गोमूत्र डालना है, कितना अगर हार्ड फसलें लेनी है तो कितना तालाब की मिट्टी डालनी है, और इसको चाय जैसी आप सेप दे सकते हैं। दूसरा आपने मेडिसिन प्लांट का पूछा, पचास वैरायटी के पाँच हज़ार औषधीय पौधे हैं, जिसमें जैसे अर्जुन की छाल है, मोलसरी है, कचनार है, अश्वगंधा है, हटजोड़ है, मीठा नीम है, सतावर है, अश्वगंधा हो गया, इस तरह के ये जीवंती है, और ये पूरे के पूरे पचास पचास पेड़ हैं और इनकी जैसे जैसे पक रही है फसलें हो रही हैं, हार्वेस्ट कर रहे हैं।
जी। दोस्तों मैं भी यहाँ विजिट करके शॉक्ड हूँ, पहली बार मैंने देखा है। हमारे भी नीम वगैरह खड़े हैं लेकिन हमने कभी गाय वगैरह को नहीं खिलाया। नीम है, एलोवेरा है, कैक्टस वगैरह भी है और चुकंदर है पशुओं का। ये इस तरीके की चीज़ें खिलाई जा रही हैं यहाँ पे गायों को और इस तरीके की चीज़ें ग्रो की जा रही हैं। ये मैं भी शॉक्ड हूँ दोस्तों, ये आप भी करना शुरू कीजिए। जयपुर के बाहर ये अजमेर रोड पे है rudra shivam dairy farm, यहाँ आप विजिट भी कर सकते हैं और जल्द ही आप एग्रो टूरिज्म भी शुरू कर रहे हैं।
बिल्कुल सही।
तो दोस्तों यहाँ पे आइए, विजिट कीजिए, सर से जानकारी लीजिए और आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि सर आपने हमारे लिए टाइम निकाला, हमारे दर्शकों को इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी जो आज तक मुझे लगता है यूट्यूब के इतिहास में ऐसी जानकारी नहीं मिली होगी।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद कि ये बात किसानों तक जाए और इसको अपनाएं, और किसान है जो पर्यावरण के लिए भी बहुत अच्छा काम कर सकता है।
जी।
अभी जैसे हमारी सरकारें जोर दे रही है, ये पूरा फील्ड खाली पड़ा है, आपको कुछ न कुछ मिलेगा और पर्यावरण भी सुधरेगा और लोगों का हेल्थ भी सुधरेगा।
जी। जी।
धन्यवाद।